दोस्तो आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वले घंटे को भी दबा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वला अखेल दोस्तो आज हम बात करेंगे स्वीट बॉक्स मेकिंग बिजनस के बारे में दोस्तो स्वीट बॉक्स वो चीज होती है कि कोई भी आप अगर मिठाई खरीते हो तो उसकी जो पैकिंग होती है जितनी टेस्टी मिठाई होती है उतरी है अगर अच्छी पैकिंग भी हो तो मिठा हम लोग festivals में यह आगर हम कोई शादी या कहीं जाते हैं जहां पर हमें ऐसे पैकिंग के बॉक्स मिलते हैं और उसके अंदर जो मिठाई होती है तो बॉक्स जितना अच्छा हो मिठाई खाने में उतना ही ज्यादा मजा आता है और वह बहुत देखने में अच्छा भी लगता ह है तो दोस्तो इसी स्वीटबोक्स मेंग बीजन स के बारे में बात करेंगे हम देखेंगे कि समय कौन से मशीन क्या आवश्यक्ता होती है कौन से र comes लगते हैं इसके बाहव इस बिद्नस में कितना कास्टिंग लगता है कितना profit margin होता है और इसकी marketing कैसे की जाए तो दोस्तो आज हम इनी सब विश्यों पे चर्चा करेंगे तो दोस्तो बने लिए वीडियो में क्योंकि यह वीडियो बहुत जादा करेंगा यान्य अगर आप इक रूम में विजनस को स्टार्ट करना चाहते हो तो आप वहां से भी स्टार्ट कर सकते हो अब दोस्तों अगर बात करें इस विजनस में मशीन की तो आपको इसमें स्वीट बाक्स मेकिंग मशीन खरीद में …अगर आप सेमी आटोमेटिक टिर थांऑ अगर आप से थीन लाग तक पड़ते हैं अगर आपशी अपूड़्य मशीन करेद थाaison तो आप को पांच लाग से उपर ने तो आपको एक printer की भी ज़रूरत पढ़ सकती है 30 या से ये printers की जो pricing है वो start हो जाती है अब दोस्तों अगर बात करें इसके raw material की तो आपको printed hard paper लगेगा printed hard paper आपको 25 से 30 रुपे किलो से आपको मिल सकता है इसमें एक किलो में अगर आप एक normal box के जो printed है वो बना रहे हो तो आपको कुछ 700 से 800 box आपके बनके त्यार कर जाते हैं अगर आप एक high quality box बना रहे हो तो उसमें paper थोड़ा जादा लगता है तो आपको जो box है वो आपकी जो 300 से 400 pieces में बनके आप त्यार कर सकते हो तो दोस्तों इस प्रकार इस business में आप काफी अच्छा profit margin भी बना सकते हो अब दोस्तों अगर बात करें इसके costing और इसके profit की तो दोस्तों अगर आप यह business start करना चाते हो तो आपको एक starting level पर ही 5 लाग रुपे से 107 लाग रुपे तरक का एक amount लगेगा उसके बाद आपको एक running amount भी लगेगा क्योंकि तीन से छे मेना आपको business इसमें run करना होगा ताकि आप अपने अच्छे से customer बना सके अब दोस्तों अगर बात करें इसके profit की तो आपको इसमें profit margin हो बहुत अच्छा है आपको 70% से तो 50% रखता इसमें profit margin भी मिल सकता है आइए दोस्तों आप देखते हैं कि इसका marketing किस प्रकार किया जाए दोस्तों जैसे कि यह business जो है यह B2B वाला business है क्योंकि इसमें आपको direct customer तर नहीं पहुंचना है तो इसके लिए आपको कुछ salesman रखने होंगे जिनके टार्गेट customer हो सकते हैं बेकरी शॉप्स हो सकते हैं जो सुपर वजार है वह सकते हैं क्योंकि उनको भी packing के लिए कभी तो भी boxes की ज़र्वत पढ़ती है इसके अलावा इवेंट management जो companies होती हैं उनसे contact कर सकते हैं क्यों 300-400 जो भी बाराती आते हैं उनके इसाब से जो विदाई होती है या कुछ और फंक्शन होती है तो उसमें गिफ्ट देने के साबसे भी इस टाइप के वाक्स की पैकिंग लगती है झाल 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 तो दोस्तों यह लोग आपके टार्गेटिंग कस्टमर्स बन सकते हैं और फेस्टिवल में यह बिजनस आपका सबसे अच्छे लेवल पर आप स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि फेस्टिवल में इस तरगे के बॉक्सेश की जादा जरुवत होती है तो दोस्तों यह थे एक ओल ओर इन्फरमेशन इस बिजनस के बारे में हम इसी तरह की इन्फरमेशन हमेशा लाते देते हैं तो अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो जरूर जरूर सबस्क्राइब कर दीजे और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो जरूर जरूर लाइक कर दीजे दोस्तों तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगले वीडियो में हम फिर किसी इन्नोविटिव आइडिया के साथ मिलेंगे तब तक के लिए दोस्तो बंदे मात रहें